What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to StudY LoveR family. ये देखिए कितनी शानदार बात यहाँ पर बोली गई है। और हाँ, आज आर्टिकल बनाने में बहुत मजा आया, इसलिए आप लोगों को आर्टिकल सुनने में भी इतना ही मजा आएगा जितना मैं पढ़ाने में मजा लूंगा, क्योंकि पीपीटी बनाने में भी काफी अच्छा लगा। तो आइए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं एक कोटेशन के बारे में जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। बात की जा रही है दूसरों के बनाए रास्ते पर चलकर आप सुरक्षित भले रह सकते हैं कि हाँ यार ये रास्ता यहाँ से यहाँ जाता है, पर लेकिन मंजिल पाने के लिए आप लोगों को अपने रास्ते खुद ही बनाने पड़ेंगे। अगर आप लोग खुद अच्छे से रास्ता बना पाते हैं तो ही आप लोग एक अच्छी जगह पर पहुंच पाएंगे। मान लीजिए मैंने कोई रास्ता बनाया, अब मेरी कैपेबिलिटी थी कि यहां तक ये रास्ता बना सकता हूं, इससे आगे का मुझे आइडिया नहीं है। आप लोग हो सकता है कि इससे आगे जा सकते हैं आसानी से, तो आप लोग मेरी कैपेबिलिटी के बेस पर अपनी कैपेबिलिटी डिसाइड मत कीजिए कि हाँ यार इस इंसान ने यहां तक रास्ता बनाया तो फिर हम भी यहां तक ही रख पाएंगे, हम आगे नहीं जा पाएंगे। नहीं, आप लोग ऐसा नहीं, आप लोग बहुत आगे जा सकते हैं। तो इसलिए अपने आप को किसी के साथ में कंपेयर मत कीजिए कि इस इंसान ने ये काम नहीं किया है तो हम भी ये काम नहीं कर सकते हैं। आप लोगों की बिल्कुल जो माइंडसेट है वो अलग है, आप लोगों का जो माहौल है, एनवायरनमेंट है वो अलग है, आप लोगों का बैकग्राउंड कुछ और है, आप लोगों का एजुकेशन क्वालिफिकेशन कुछ और है। तो इसलिए अपने आप को किसी के साथ में कंपेयर बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है। तो ये इस तरीके से चीजें हैं, आप लोग याद रखिएगा कि अपने आप पर विश्वास कीजिए अगर कुछ भी काम करना आप लोग को स्टार्ट करना है। आज का जो आप लोगों का मैप बेस्ड क्वेश्चन है, ये नॉर्थ सी जाकर मैप में नहीं हारेगा कहां पर ये लोकेटेड है। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करने के लिए आज के the Hindu newspaper में, और शानदार बोला है तो इसका मतलब शानदार है भी। ओके, सबसे पहले चलिए क्वेश्चन आप लोग बताइए। एक क्वेश्चन जो मैंने आप लोगों से पूछा था उसका आंसर आप लोगों को देना है यहाँ पर। यह है आज का क्वेश्चन। बात की जा रही है यहाँ पर यह तिमूर सी के बारे में। तिमूर सी के बारे में बोला गया है कि यहां पर अगर इसके बारे में बात करें तो नॉर्थ साइड में ये देखने को मिलेगा जो तिमूर जो बेसिकली एरिया है आइलैंड, उससे ये यहां पर कनेक्टेड है, और साउथ में जाएंगे तो ऑस्ट्रेलिया से कनेक्टेड है। पहली स्टेटमेंट ये है। दूसरी स्टेटमेंट में यहां पर बोला गया है कि यहां पर अराफुरा सी भी आप लोगों को देखने को मिलेगा वेस्ट साइड में। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? वन ए में बोला गया, बी में बोला गया टू, सी में बोला गया बोथ, और डी में बोला गया कोई सा भी नहीं। तो सही आंसर आप लोग बताइए। एक और क्वेश्चन है जिसका आंसर आप लोगों को देना है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंदर जो सबसे बड़ा एरिया है वो किस कंट्री का है, यानी कि एरिया वाइज सबसे बड़ी कंट्री कौन सी है। तो ऐसे भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। इसके बारे में भी आप लोगों को मैं बताऊंगा क्योंकि काफी डिटेल में आर्टिकल में यहां पर हॉर्न ऑफ अफ्रीका से रिलेटेड डिस्कस करने वाला हूं और कई सारी इंटरेस्टिंग चीजें आप लोगों को जानने को मिलने वाली हैं। आइए देखते हैं हम लोग को आज क्या क्या डिस्कस करना है। काफी कुछ शानदार डिस्कस करेंगे। इसी के साथ में एक और इंपॉर्टेंट बात जो काफी दिनों से मैंने आप लोगों से बातें भी करनी थी इस बारे में, हालांकि उसके ऊपर एक छोटी सी वीडियो मैं बना चुका हूं, वो है पॉलिटी की पीडीएफ के बारे में। आप लोगों को मैंने बताया था कि पॉलिटी की पीडीएफ जो है उसके ऊपर काम किया जा रहा है, पर लेकिन हमारी एक फैमिली मेंबर है वृषाली, उनके द्वारा सारी पॉलिटी की जो बेसिकली एक तरीके से स्क्रीनशॉट ले लेकर जो लेक्चर गए थे उनको इकट्ठा कर कर एक पीडीएफ में लगाकर उनके द्वारा सेंड किए गए हैं, वो सारी पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दी है। यानी कि पॉलिटी के सारे लेक्चर जो हमारे चैनल पर हैं, हमारे StudY LoveR Veer चैनल पर हैं, उस पर सारे लेक्चर की पीडीएफ प्रोवाइड करा दी गई है इस टेलीग्राम के चैनल पर। तो यहां से जाकर आज तक के पॉलिटी के जितने भी लेक्चर हैं उनको सबको जाकर आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। और जिसने पॉलिटी के लेक्चर देखने हैं वो प्लेलिस्ट है पूरी इस वीडियो के नीचे भी आप लोगों को मिल जाएगी, तो आप लोग वो लेक्चर भी देखते हैं। एक सौ अस्सी से ज्यादा लेक्चर है यहाँ पर पॉलिटी के, जिसमें सारी कंप्लीट लक्ष्मीकांत को कवर किया गया है। तो रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू और जैसे EPFO की तैयारी कर रहे हैं तो पूरा पॉलिटी आप लोग कवर कर सकते हैं बड़ी आसानी से और कुछ दिनों के अंदर ही। तो उसको आप लोग जरूर कवर कर लीजिएगा और फिर रिवीजन भी कर लीजिएगा एग्जाम में जाने से पहले। ओके, तो ये इंफॉर्मेशन थी। सारे लेक्चर की पीडीएफ है A to Z, even test की भी पीडीएफ उसने उसने मेहनत कर कर ये की है। तो दिल से thanks बोलना चाह रहा हूँ यार, ये मुझे ना अंदर से गिल्ट फील हो रही थी कि इतने दिनों से आप लोगों को बोल रहा हूँ पीडीएफ देनी है, पीडीएफ देनी है, पर लेकिन नहीं दे पा रहा था। रीजन जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि मेरा जो लैपटॉप है वो क्रैश हो गया था, जिसकी वजह से एक कंडीशन देखने को मिली थी और इसकी वजह से मुझे हार्ड डिस्क चेंज करानी पड़ी थी लैपटॉप की, सब कुछ चीज़ें गायब हो गई थी उसमें से। तो ये सारी सिचुएशन बनी थी जिसकी वजह से मैं आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड नहीं करा पा रहा था। हालांकि मैंने काम स्टार्ट किया था उसके ऊपर कि मैं करता हूँ कि लेक्चर को सुनकर स्क्रीन उनके बेसिकली कट करता हूँ और उसको लगाता हूँ, पर लेकिन आप लोगों को पता है कितना सारा काम रहता है, तो उसकी वजह से टाइम नहीं निकाल पाया। ठीक है, तो thanks पूरे फैमिली की तरफ से जो वृषाली है उनके द्वारा जो मेहनत की गई है, तो काफ़ी अच्छा लगता है जिस तरीके से आप पार्टिसिपेट करते हो। तो किसी चीज़ को अगर आप लोग शिद्दत से चाहो तो पूरी कायनात आपसे जुट मिलाने में जुड़ जाती है। तो वो चीज़ें देखने को मिली, काफ़ी दिनों से मैं उसको फील कर रहा था। मैंने कहा यार ये पॉलिटी की पीडीएफ का क्या किया जाए, मतलब टाइम निकाल नहीं पा रहा था, तो सिचुएशन जो है अपने आप हो जाती है। बस आप लोग सोचिए उसके बारे में, बस दिल लगाकर सोचिए अंदर से, ठीक है। आइए अब बात करते हैं आर्टिकल्स के बारे में। तो ये वाला आर्टिकल और ये वाला आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। ये एयर पोल्यूशन के बारे में बात की जा रही है, जो फायर क्रैकर है उसके बारे में बात की जा रही है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में बात की जा रही है और प्रोग्राम है हमारी कंट्री में एयर पोल्यूशन को कैसे कर्ब करना है। तो बहुत डिटेल में आर्टिकल डिस्कस करने वाला हूं, सारे कंफ्यूजन आप लोग यहां पर दूर हो जाएंगे। ये वाला आर्टिकल है इथोपिया के बारे में, इथोपिया के अंदर क्या चल रहा है, तो काफी शानदार तरीके से आर्टिकल डिस्कस करूंगा, कोई भी माइंड में डाउट नहीं रहेगा। बच्चा बोल रहा था सर इथोपिया में चल क्या रहा है, आज के बाद में आप लोग नहीं बोलेंगे कि इथोपिया में क्या चल रहा है हमें नहीं पता। इथियोपिया के बारे में हर एक चीज आप लोगों को पता होगी आज के डिस्कशन के बाद में। ये वाला यहां पर आर्टिकल और ये वाला आर्टिकल और ये वाला आर्टिकल, ये तीनों आर्टिकल यहां पर USA के बारे में, कोई बता रहे हैं कि USA की सोसाइटी डिवाइडेड है, कोई बता रहा है कि जो बाइडेन क्या करने वाले हैं, कोई बता रहा है कि इंडिया के रिलेशन कैसे रहने वाले हैं। तो सबको कंबाइन कर कर एक ओवरव्यू दूंगा। हालांकि तीन दिन से हम लोग इन्हीं को डिस्कस करते हुए आ रहे हैं, फिर भी जो फर्स्ट टाइम यहां पर लेक्चर सुन रहे हैं उसके लिए एक ओवरव्यू दूंगा। अच्छा हाँ, जो फर्स्ट टाइम लेक्चर सुनते हैं वो आप लोग लिख दिया कीजिए, जैसे कि आप लोगों ने एक दो दिन से सुनना स्टार्ट किया है या फिर एक हफ्ते से सुनना स्टार्ट किया है, तो न्यू मेंबर आप लोग लिख दिया कीजिए, ठीक है, ताकि मुझे आइडिया लगता रहे कि हाँ कितनी चीजों को फिर से रिव्यू आप लोगों को कराना है। वियतनाम और बांग्लादेश का ट्रेड बढ़ रहा है, इंडिया के लिए क्या यहां पर इससे सीखने की बात है ये बताया गया है। तो काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये भी हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये है डेटा पॉइंट USA के इलेक्शन के बारे में, नहीं इंपॉर्टेंट है। और यह है आज का कार्टून, <laughs> इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग है। आप बत, आप बताइए क्या दिखाने की कोशिश कर रहा है ये article, may you be victorious, और यहां पर भी सेम बोला गया है मे you be victorious. तो यहां पर ये कौन है और यहां पर ये कौन है, दोनों को बताइए। तो इसको आप लोग एक्सप्लेन करना है 40 से 50 शब्द में, तो अच्छे से इसको अटेम्प्ट करने की कोशिश कीजिएगा। और ये पिक्चर परसेप्शन टेस्ट है आप लोगों के लिए, यानी कि जो आंसर नहीं लिखते हैं, जिनको नहीं पता आंसर क्या लिखना है, तो आप लोगों के सामने अगर मैं कोई पिक्चर दिखाऊं उसको आप लोगों को एक्सप्लेन करना है तो आप लोग एक्सप्लेन कीजिएगा। और ये ऐसी चीजें आप लोगों से जब भी आप लोग SSC देने जाते हैं, जिसने SSC दिया होगा उसको पता होगा, पिक्चर परसेप्शन टेस्ट होता है वहां पर, तो ये वहां पर भी काम आएगा और यहां पर भी आप लोग इसको एंजॉय कर सकते हैं, ठीक है।
तो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो मुझे लगा, जो आप लोगों को यहाँ पर मुझे डिस्कस करना है, उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। पर उससे आर्टिकल पर जाने से पहले आप लोग यहाँ पर मैप देखिए, तभी आप लोग चीजों को अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। ये अपनी प्यारी कंट्री है बीचों बीच में। अगर आप लोग अफ्रीका की साइड में जाएंगे तो यहाँ पर आप लोगों को इथोपिया नजर आएगा। बीचों बीच में आप लोग यहाँ पर देखते हैं ये है इथोपिया, ठीक है। यहाँ पर है एरिटेरिया, यहाँ पर है जिबूती। डी साइलेंट है, जिबूती बोलते हैं इसको, डिजिब्यूटी नहीं बोलते हैं। मैं भी पहले इसको डिजिब्यूटी बोला करता था। तो ये चीजें हैं, आप लोग जैसे आगे बढ़ते रहेंगे चीजें सीखते रहेंगे तो जो गलतियां हैं वो कम होती चली जाएंगी। सोमालिया है यहाँ पर ये, तो ये यहाँ पर जो इरिटेरिया है, जो इरिटेरिया है यहाँ पर जिबूती है, इथोपिया है और सोमालिया है। इसको हॉर्न ऑफ अफ्रीका के नाम से आप लोग जानते हैं। अभी जो आर्टिकल यहाँ पर रहने वाला है वो मेनली हम लोग बात करेंगे इथोपिया के बारे में। हालांकि जिबूती और इरिटेरिया का भी थोड़ा जिक्र होगा बीच में, तो वो हम लोग आगे समझेंगे। थोड़ा सा और इसको जूम करके यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे मैप को, तो आप लोगों को यहाँ पर कुछ और बातें जानने को मिलेगी इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में। जैसे कि इसको जूम कर लेते हैं। चलिए इस वाले मैप में नहीं, आप लोग इस वाले मैप में इसको देखिए, ठीक है। यहाँ पर है ये वाला मैप। तो इसके बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं, अगर यहाँ पर पूरा कोई आप लोगों से बोले अफ्रीका कॉन्टिनेंट, तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट आप लोगों के सामने यहाँ पर ये हो गया, ये पूरा अफ्रीका कॉन्टिनेंट आ गया आप लोगों के सामने। पर लेकिन जो आर्टिकल में बोल बात की जा रही है वो इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में बात की जा रही है। तो हमारी कंट्री यहाँ पर हो गई और यहाँ से आप लोग इसको कंपेयर कीजिए। तो इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में अगर मैं आप लोगों से बात करूं तो आप लोग यहाँ पर इसको बोलिएगा ईस्टर्न अफ्रीका, यानी कि ईस्ट साइड का है। जैसे नहीं होता है कि यहाँ ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो ये ईस्टर्न अफ्रीका है। तो ये सारी कंट्री जैसे कि सूडान हो गया, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, ठीक है, Madagascar, Somalia, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, तो ये ईस्टर्न अफ्रीकन कंट्री है। पर लेकिन ईस्टर्न अफ्रीकन कंट्री के अंदर ही जो चार कंट्री है, जैसे कि यहां पर हो गया इरिटेरिया, जिबूती, सोमालिया और इथोपिया, इनको हॉर्न ऑफ अफ्रीका के नाम से आप लोग जानते हैं। ये सींग नहीं बनता है हॉर्न ऑफ अफ्रीका, तो यहां पर इसको सींग के नाम से यहां पर आप लोग इसको बोल सकते हैं। काफी लार्ज स्केल पर जो राइनोसोर्स यानी कि एक तरीके से जो एक सींग के गैंडे पाए जाते हैं, उसके नाम पर इसका नाम यहां पर रखा गया है। देखा नहीं आप लोगों ने उसके जो सींग होता है नाक के ऊपर, ठीक है, एक तरीके से जैसे मान लीजिए इसकी नाक हो गई तो नाक के ऊपर ये सींग बना होता है, ठीक है, तो ये जो इसका मुंह हो गया तो इस नाक की बात की जा रही है, ठीक है, तो इसके नाम पर इसका नाम हॉर्न ऑफ अफ्रीका रखा गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अभी जो यहां पर दिक्कत चल रही है वो कहां पर चल रही है, वो चल रही है इथोपिया के अंदर। इथोपिया के अंदर क्या दिक्कत चल रही है तो आप लोग इसको मैप में समझिएगा, तभी आप लोग अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे। इथोपिया जो है वो एक ऐसी कंट्री है जहां पर 10 के करीब राज्य हैं। जैसे आप लोग प्रोविंस बोलते हैं, हमारी कंट्री में 28 प्रोविंस है या फिर राज्य बोल सकते हैं, तो यहां पर टोटल मिलाकर 10 के करीब राज्य हैं। तो ये जो 10 के करीब राज्य हैं यहां पर सबका अपना खुद का फेडरल सिस्टम है। मतलब क्या है, मतलब ये है कि इनकी खुद की अपनी पार्लियामेंट है, जैसे हम लोग असेंबली बोलते हैं, इनकी खुद की पार्लियामेंट है, खुद की इनकी सिक्योरिटी फोर्स है, और इसी के साथ में यहां पर ये इंडिपेंडेंट तरीके से अपने सारे डिसीजन लेते हैं। एक फेडरल सिस्टम है, यानी कि संघवाद का ढांचा है, यानी कि सारे के सारे राज्य जो हैं अपने आप में एक कंट्री की तरीके से बिहेव करते हैं। तो यहां पर जो ये रीजन है जिसका नाम है टिग्रे, तो ये टिग्रे रीजन जो है यहां पर ये काफी अमीर एरिया है यहां पर ये, हालांकि पूरी इथोपिया का ओनली 6% पॉपुलेशन यहां पर पाई जाती है, पर लेकिन काफी पावरफुल है।
पूरे इथोपिया में जो भी चलता है तो इसका काफी बड़ा रोल यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। बड़ी-बड़ी जो भी पोस्ट है, जो एडमिनिस्ट्रेशन जो ऑफिस है, वहां पर इसका काफी बड़ा रोल रहता है, क्योंकि ये काफी रिच स्टेट है यहां पर ये। तो यहां पर ये काफी जो रिच स्टेट है, अगर कोई इंसान जो है अपने आप को इतना ज्यादा कैपेबल समझने लगे कि हाँ उसको लगता है कि पूरी कंट्री की मुझे जरूरत नहीं है, मैं अपने ही आप में एक कंट्री हूं, तो फिर वहां पर दिक्कत होनी स्टार्ट हो जाती है। तो ऐसी ही दिक्कत यहां पर होनी स्टार्ट हुई। कोविड नाइनटीन चल रहा है, बहुत सारी कंट्री में इलेक्शन पॉसिबल नहीं हो पा रहे हैं। तो यहां पर क्या किया, आज की डेट में जो यहां पर आप लोग ये देखिए, आज की डेट में जो ये प्रेसिडेंट है यहां पर जिनका नाम है एम ए एबे अहमद अली। तो एबे अहमद अली साहब जो हैं ये वही पर्सनैलिटी है जिनको 2019 में नोबेल पीस प्राइज दिया गया था। नोबेल पीस प्राइज इनको किस लिए दिया गया था? क्योंकि जब बात करें इनका पड़ोसी दोस्त देश जो है यहां पर एरिटेरिया, इसके साथ में इनके द्वारा काफी अच्छे रिलेशन बनाए गए। इसी के साथ में जो अपोजिशन की पॉलिटिकल पार्टी है उनके साथ में मिलकर भी रिलेशन को अच्छे लेकर चला गया। इसी के साथ में जो जर्नलिस्ट है जिनके ऊपर प्रतिबंध लगे हुए थे, कई सारे जर्नलिस्ट जेल में पड़े हुए थे, उनको भी वहां से रिहा किया गया। तो एक काफी लिबरल माहौल कंट्री के अंदर बनाया गया और पड़ोसी देशों के साथ में भी अच्छे रिलेशन बनाए गए। तो इसके चलते यहां पर रिकॉग्नाइज किया गया इनको और इनको नोबेल पीस प्राइज दिया गया। तो नोबेल पीस प्राइज 2019 का जो दिया गया है ये दिया गया किसको? ये दिया गया यहां पर इनको जिनका नाम है एबे अहमद अली। मैंने आप लोगों को ये पढ़ाया भी था। एक और इंपॉर्टेंट बात जो आप लोग यहां पर अगर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग जरूर इसको याद रखिएगा। अगर किसी भी एग्जाम की आप लोग पेपर देने जा रहे हैं, चाहे आप लोग आगे EPFO का देने जा रहे हैं, Banking का देने जा रहे हैं, UPSC प्रीलिम्स देने जा रहे हैं, कम से कम दो साल के नोबेल प्राइज आप लोग जरूर तैयार करके जाइएगा। दो साल के मिनिमम आप लोग के तैयार होने चाहिए, जैसे कि 2019 2020। तो ये आप लोग जरूर देख लीजिएगा। और कंप्लीट दो वीडियो बना रखी है जिसमें ओवरव्यू मैंने दे रखा है पूरा इनका, आप लोगों का कोई क्वेश्चन उससे नहीं छोड़ेगा। अब की बार का जो नोबेल पीस प्राइज किसको दिया गया है, ये क्वेश्चन है, इसको आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। तो इनको नोबेल पीस प्राइज इसीलिए दिया गया था क्योंकि इन्होंने काफी शांति बनाए रखने की कोशिश की, पर लेकिन जो शांति है जो इनके द्वारा बनाई गई थी वो शांति अब यहां पर भंग होती हुई नजर आ रही है। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन यहां पर यह है कि जो ये टिग्रे है इसके द्वारा यहां पर बेसिकली जब बोला गया कि इलेक्शन कंडक्ट कराएगा, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है उसके द्वारा बोला गया कि भैया इलेक्शन कंडक्ट मत कराओ कोविड नाइनटीन को ध्यान में रखते हुए और उसको पोस्टपोन कर दो, पर लेकिन टिग्रे ने नहीं मानी बात और इसने अपने यहां पर इलेक्शन कंडक्ट करा लिए। जब इलेक्शन कंडक्ट कराए गए टिग्रे के द्वारा तो यहां पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी इथोपिया की, उन्होंने बोला कि ये वैलिड इलेक्शन नहीं है क्योंकि ये इलेक्शन जो है हमारे ना चाहते हुए इनके द्वारा कंडक्ट कराए गए हैं। तो यहां पर जब ऐसी बातें होने लगी तो दोनों के बीच में रस्साकसी चलने लगी। यहां पर इसके ऊपर यह भी आरोप लगाए गए कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जो आर्मी है उससे इसके द्वारा आर्म्स एंड एम्यूनिशन भी चुराने की कोशिश की गई है। तो ये भी ऐसे भी आरोप यहां पर टिग्रे के ऊपर लगाए गए हैं। तो यानी कि कहने का मतलब यहां पर यह है कि टिग्रे के बीच में और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में काफी झड़प यहां पर हो गई, जिसके चलते पूरी कंट्री का माहौल खराब हो गया और पूरी कंट्री में एक तरीके से सिविल वॉर वाली कंडीशन यहां पर क्रिएट हो गई। तो ये जो सिविल वॉर वाली कंडीशन क्रिएट हो गई, इसके चलते जो पूरे हॉर्न ऑफ अफ्रीका पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, तो ये काफी एक इंपॉर्टेंट बात आप लोग यहां पर देख सकते हैं। सबसे पहले तो यहां पर जब हम लोग बात करते हैं टिग्रे, ये पड़ोस में किसके साथ में टच करता है, तो पड़ोस में टच करता है यहां पर इरिटेरिया के साथ में, जिसके साथ में शांति बनाने की कोशिश की गई थी। तो आगे चलकर हो सकता है कि इरिटेरिया, टिग्रे और इथोपिया, यानी कि आप लोग बोल सकते हैं इनके बीच में झड़प यहां पर हो सकती है। तो ये इसलिए सोचकर चलना पड़ेगा।
किस तरीके से यहां पर शांति रखनी है, वरना पूरे हॉर्न ऑफ अफ्रीका में दिक्कत होगी। दूसरी इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है इस पर्टिकुलर रीजन के बारे में, अगर मैं आप लोगों से बात करूं जिबूती के बारे में, जिबूती में आप लोगों को USA और चाइना के जो आर्मी बेस हैं वो भी यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो अगर कल को यहां पर कोई अशांति फैलती है और इनके कोई यहां पर अशांति फैलती है और यहां पर दो पावरफुल कंट्री बैठी हुई है, तो ये एक इंटरनेशनल इशू भी बन सकता है बहुत लार्ज स्केल पर, और बाहर की जो पावर है वो भी यहां पर आ सकती है, जिसके चलते यहां पर ये और बड़ा एक तरीके से प्रॉब्लम हो सकता है। जैसे अब तक आप लोगों ने देखा होगा, जैसे सीरिया के अंदर महाभारत चल रहा है, बहुत सारी कंट्री सीरिया के अंदर एक तरीके से दंगल खेल रही है वहां पर। इस तरीके से अब तक आप लोगों को कंडीशन कई सारी ऐसी देखने को मिली। तो आने वाले टाइम में यहां पर उसी तरीके का माहौल यहां पर इथोपिया और या फिर हॉर्न ऑफ अफ्रीका वाले एरिया में ये आप लोगों को देखने को मिल सकता है। तो ये कंडीशन जो है, ये कंडीशन ये है कि यहां पर अगर आप लोगों को शांति बनाकर रखनी है तो सबसे अच्छा तरीका यही है कि देखिए मिलजुल कर बात करें। अगर यहां पर जो इरिटेरिया के पड़ोसी जो यहां पर ये टिग्रे है, इसके साथ मिलकर अगर इथोपिया की जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो आराम से बात करे तो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहां पर निकाला जा सकता है। यानी कि कहने का मतलब यहां पर यह है कि आज की डेट में यहां पर जो कंडीशन क्रिएट हो गई है दोनों के बीच में, क्या किया यहां पर इथोपिया के द्वारा इसकी फोन लाइन कट कर दी गई, यानी कि इस पर्टिकुलर रीजन की, टिग्रे वाले रीजन की, और भी कई सारे ऐसे यहां पर प्रतिबंध लगा दिए गए जिसकी वजह से यहां पर ये इंडिपेंडेंटली काम नहीं कर पा रहा है। तो यहां पर ये ऐसा भी ऑप्शन रख सकता है, क्योंकि काफी अमीर देश है, खुद की पार्लियामेंट है, खुद की सिक्योरिटी फोर्स है, तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में रेफरेंडम भी कर दे। जिस तरीके से अभी आप लोगों को देखने को मिला ना कि यूके जो है वो यहां पर ब्रेग्जिट से, यानी कि ब्रिटेन जो एक तरीके से यूरोपियन यूनियन से बाहर निकल रहा है, तो इस तरीके की कंडीशन टिग्रे में भी आप लोगों को देखने को मिल सकती है। तो इस तरीके का रेफरेंडम भी आप लोगों को यहां पर देखने को मिल सकते हैं। तो अलग आगे आगे जो राज्य हैं, जैसे मान लीजिए एक ने यहां पर इस तरीके का रेफरेंडम कराया, तो फिर दूसरे राज्य वो भी सोचेंगे यार हम भी रेफरेंडम कराते हैं, हम भी अपना इंडिपेंडेंट होते हैं, तो उनके अंदर भी ऐसी भावनाएं जगती है। ओरोमिया जो पर्टिकुलर एरिया है, ये यहां से जो आज के यहां पर जो लीडर है यहां पर ये जो एबे अहमद अली, ये ओरोमिया से बिलोंग करते हैं। तो ओरोमिया जो बेसिकली यहां पर ये काफी बड़ा राज्य है, पर लेकिन यहां पर आज की डेट में इसकी इतनी पावर नहीं है जितनी टिग्रे की पावर है, तो इसलिए भी दोनों के बीच में काफी ज्यादा दिक्कत देखने को मिली। और इसी के अंदर है यहां पर अदीस अबाबा, ठीक है, तो ये इसकी कैपिटल है। अगर बात करें टिग्रे, इसकी कैपिटल है यहां पर मैकले, ठीक है, तो ये टिग्रे की कैपिटल है। तो ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे मैंने आप लोगों से रखाइन स्टेट के बारे में कल ही बात की थी हमारी पीआईबी वाली वीडियो में, तो रखाइन स्टेट में रोहिंग्या कम्युनिटी पाई जाती है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों से बन सकते हैं कि जो टिग्रे है यहां पर ये कहां पर है, किस पर्टिकुलर एरिया में है, तो यहां पर कौन सी कम्युनिटी पाई जाती है, तो यहां पर इसके बारे में क्वेश्चन बन सकता है। तो कम्युनिटी का नाम रखेगा, कम्युनिटी का नाम है टिग्रेनियन। इसी के साथ में एक और काफी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहां पर बन सकते हैं, ये बात की जा रही है नाइल रिवर के बारे में। जैसे मैंने आप लोगों को यहां पर बताया, ये हो गया इथोपिया, ठीक है, और यहां पर हो गया ये बेसिकली नाइल रिवर जो है, नाइल रिवर जो यहां पर आगे चलकर ये नाइल रिवर बनती है, जहां पर दो आ, दो रिवर मिलते हैं, जिसमें मैंने आप लोगों से क्वेश्चन भी पूछा था। यहां पर ये हो गया व्हाइट नाइल और ये हो गया ब्लू नाइल। जो व्हाइट नाइल निकलकर चलती है, ये चलती है लेक टना से। लेक टना कहां पर है? इथोपिया के अंदर। और जो ब्लू, जो व्हाइट नाइल निकल के चलती है, ये चलती है लेक विक्टोरिया से।
यानी कि ब्लू नाइल निकल के चलती है लेक जो टना हो गया, और व्हाइट नाइल निकल के चलती है लेक विक्टोरिया। और लेक विक्टोरिया तीन कंट्री के बॉर्डर पर है, युगांडा, कीनिया और तंजानिया। ये जो नाइल रिवर है यहाँ पर, व्हाइट नाइल और ब्लू नाइल, ये जहां पर जाकर मिलती है वो है सूडान। सूडान है यहाँ पर जहां पर जाकर मिलती है। तो ये खार्तून है पर्टिकुलर एरिया, और इस पर आगे चलकर डैम बनाए जा रहे हैं यहाँ पर, जो कि आसवांग डैम। तो इसकी वजह से भी ये काफी ज्यादा news में यहाँ पर रहते हैं, क्योंकि जो पानी यहाँ पर आता है एक तरीके से आप लोग देखिए कि यहाँ से चीजें आगे बढ़ती हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर ये जो नाइल रिवर है जो कि काफी बड़ी रिवर मानी जाती है अफ्रीका के अंदर में यहाँ पर ये, तो ये इसका एक पोर्शन जो कि ब्लू नाइल है वो लेक टना से निकलती है। तो लेक टना के बारे में भी आप लोग आइडिया रखिएगा। और यहाँ पर ये जहां जाकर मिलती है व्हाइट नाइल से, इसको बोलते हैं खार्तून, जो कि सूडान की कैपिटल भी है। तो यहां पर जाकर ये दोनों मर्ज होती है। आसवांग डैम जो बनाया जा रहा है यहाँ पर, ये बनाया जा रहा है इथोप, ये, ये बनाया जा रहा है इजिप्ट के अंदर। तो ये इसकी वजह से भी यहाँ पर इनके बीच में दिक्कत रहती है, क्योंकि हो सकता है कि यहाँ पर पानी ये पूरा ना छोड़े, इथोपिया इसको पानी को यूज कर ले, तो इजिप्ट बोले यार हमारे यहाँ पानी आने नहीं दिया जा रहा है। तो ऐसी भी कंडीशन कई बार चलती है, तो एक माहौल खराब रहता है। ये रिवर आगे जाकर गिरती कहां पर है, ये मेडिटेरेनियन सी में जाकर यहाँ पर ये रिवर गिर जाती है। ये हो गया रेड सी। इस पर्टिकुलर एरिया का नाम क्या है ये आप लोग बताइए, ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। तो ये था टोटल आज का ये पर्टिकुलर आर्टिकल का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों के माइंड में पूरी क्लैरिटी होगी, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। फिर भी अगर कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर बताइएगा। अच्छा हाँ, ये पिक्चर भी आप लोगों ने देखी होगी। यहाँ पर ये यहाँ का हीरो था यहाँ पर इथोपिया के अंदर, जिसकी इस पर्टिकुलर ड्यूरेशन में गोली मारकर हत्या कर दी गई, जिनका नाम है यहाँ पर हाचालू हुंडेसा, ठीक है, हुंडेसा, ठीक है। तो इनकी यहाँ पर जो भी रिसेंटली हत्या हो गई इसी पर्टिकुलर सिचुएशन को, तो इसकी वजह से सिचुएशन जो है वो थोड़ी सी और ज्यादा यहाँ पर गर्मा गई। तो ये काफी सारी जो बातें हैं जो आप लोगों के माइंड में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से कई बार क्वेश्चन जो है वो आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। जो भी टॉपिक्स, जो भी बातें मैंने आप लोगों को बताई वो पूरा एकदम क्लियर होना चाहिए माइंड में, ठीक है। आगे चलता हूं। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के सामने यहाँ पर क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप लोगों को अटेम्प्ट करना है कि एनजीटी के द्वारा जो फायर क्रैकर क्रैकर पर जो बैन लगाए जाने की बात की जा रही है एयर पोल्यूशन को कर्ब करने के लिए, यानी कि एयर पोल्यूशन को रोकने के लिए, तो जो गवर्नमेंट है यहाँ पर, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर लीजिए चाहे जो स्टेट गवर्नमेंट की बात कर लीजिए, उनकी भी अकाउंटेबिलिटी बनती है यहाँ पर कि जो right to breathe clean air, यानी कि एक तरीके से हमको एक साफ स्वच्छ हवा में सांस लेना है, तो कम से कम ये लोगों का ये राइट है, लोगों का हक है, इसको मेंटेन रखने की कोशिश गवर्नमेंट को यहां पर करनी चाहिए। तो इसके ऊपर आप लोगों को कमेंट करना है, तो काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो दो आर्टिकल यहाँ पर पूरे कवर करके इसके अंदर मैं चलूंगा और और भी कई सारी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन आप लोगों को बताऊंगा जो कि आर्टिकल के अंदर भी नहीं है, ठीक है। तो आइए समझने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर बातें क्या क्या चल रही हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आर्टिकल के अंदर अगर हम लोग घुसते हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले कई सारी इंटरेस्टिंग बातें आप लोगों को जानने को मिलेगी। जैसे कि हर बार की तरह फिर से यहां पर जो फायर क्रैकर है यानी कि जो पटाखे हैं उनके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया गया है एनजीटी यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा।
तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा जो प्रतिबंध यहां पर लगाया गया है तो ये इसलिए लगाया गया क्योंकि एयर पोल्यूशन यानी कि जो हवा का प्रदूषण है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है, उसको रोकने के लिए यहां पर ये बेसिकली ये यहां पर इसको इंप्लीमेंट किया गया है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यहां पर कोशिश करता है दीपावली के टाइम पर खासकर फायर क्रैकर जब ज्यादा जलाए जाते हैं तो नेशनल कैपिटल रीजन यानी कि जो एनसीआर वाला रीजन है, खासकर दिल्ली के आसपास वाला जो रीजन है, इसी के साथ में जो अर्बन सेंटर है जो कि लास्ट नवंबर में जहां पर काफी ज्यादा एक तरीके से बुरी कंडीशन थी यानी कि एयर पोल्यूशन काफी ज्यादा था, उन एरिया को कवर किया जाता है। यानी कि ऐसा नहीं है कि नेशनल कैपिटल रीजन ही है यहां पर, ये नेशनल कैपिटल रीजन के साथ में वो एरिया जहां पर एयर जो थी वो काफी कम लो क्वालिटी की हो गई थी नवंबर के महीने में लास्ट ईयर, तो उन एरिया को भी ध्यान में रखा जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने हालांकि बोला यहां पर कुछ एक रियायत दी, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि यहां पर अगर बात करें तो मॉडरेट और जहां पर बेटर एयर क्वालिटी है वहां पर थोड़ा सा रियायत दे दी गई कि ग्रीन क्रैकर जो है आप लोग यूज कर सकते हैं कुछ घंटों के लिए, तो उन घंटों को भी यहां पर प्रोवाइड करा दिया। तो सबसे पहले आप लोग यहां पर नेशनल कैपिटल रीजन देखिए, फिर आप लोगों को ग्रीन क्रैकर के बारे में बताऊंगा। तो एक एक कर कर यहां पर चीजों को समझना स्टार्ट करते हैं। कई सारे बच्चों के माइंड में कंफ्यूजन रहता है नेशनल कैपिटल रीजन को लेकर, तो ये आप, आप लोगों के बीच में कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा, इसको हम लोग समझ लेते हैं एक बार कि नेशनल कैपिटल रीजन के अंदर आता क्या क्या है। ठीक है, तो ये देखिए आप लोग यहां पर नेशनल कैपिटल रीजन जिसको आप लोग एनसीआर के नाम से भी आप लोग जानते हैं, तो एनसीआर के अंदर तीन राज्य आते हैं, एक तो है हरियाणा, एक है राजस्थान और दूसरा है उत्तर प्रदेश। ये तीन राज्य के अलग अलग एरिया जो है वो नेशनल कैपिटल रीजन के अंदर आते हैं। अगर इसको आप लोग एक बार मैप में देखना चाहते हैं तो यहां पर आप लोग देखते हैं ये है पर्टिकुलर मैप जिसमें नेशनल कैपिटल रीजन का पर्टिकुलर एरिया सारा आप लोगों को यहां पर दिखाया गया है। जैसे कि यहां पर देखिए दिल्ली हो गया बीचों बीच में यहां पर, तो ये हो गया बेसिकली यूपी वाला पोर्शन, ठीक है। इधर आप लोग देखिए ये हो गया यहां पर हरियाणा वाला पोर्शन और ये हो गया यहां पर राजस्थान वाला पोर्शन। तो राजस्थान के ओनली दो एरिया यहां पर डिस्ट्रिक्ट और भरतपुर नेशनल कैपिटल रीजन में आते हैं। बाकी अगर बात करें उत्तर प्रदेश की तो शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, बुलंदशहर और गौतम बुद्ध नगर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। सॉरी, इसी के साथ में अगर बात करें यहां पर हरियाणा का तो करनाल, पानीपत, सोनीपत, ये सारे जो जींद, रोहतक, भिवानी, ये सारा जो बेसिक एरिया है जो आप लोग यहां पर दिख रहा है। गुरुग्राम हो गया, ये फरीदाबाद हो गया, पलवल हो गया, नूह हो गया, झाझर हो गया, ठीक है, रेवाड़ी हो गया, ठीक है। तो ये सारे आप लोग यहां पर पर्टिकुलर जो एरिया है ये देखने को मिलेगा। महेंद्रगढ़ हो गया, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर एरिया यहां पर इसमें कवर किया जाता है। तो अगर आप लोगों से कोई पूछे तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना है आप लोगों के माइंड में। इसी के साथ में बात करें नेशनल कैपिटल रीजन का जो एक प्लानिंग बोर्ड होता है जिसको बोलते हैं national capital region planning board, इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था 1985 में, यानी कि 1985 में इसको बनाया गया था। और ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये ministry of housing and urban affair के अंडर में आता है। यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन में क्या क्या लैंड को कैसे यूज करना है, किस तरीके से डेवलपमेंट करना है, ऐसा ना हो कि पता चला कहीं कोई घर बन रहा है, कहीं कोई सड़क बन रही है, मतलब बिना सिस्टमेटिक वे में काम बढ़े जा रहा है, तो आने वाले टाइम में दिक्कत हो सकती है। तो उसको रोकने के लिए सारी प्लानिंग जो है, इसका नाम ही रखा गया है प्लानिंग बोर्ड, यानी कि रीजन लेवल पर जो भी प्लानिंग होगी वो ये पर्टिकुलर बोर्ड यहां पर करता हुआ नजर आएगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है यहां पर कि इस पर्टिकुलर रीजन को जो सही रखने का काम करता है वो करता है नेशनल प्लानिंग बोर्ड।
बाकी एक इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है यहाँ पर, ये बात की जा रही है ग्रीन क्रैकर के बारे में। तो ग्रीन क्रैकर के बारे में भी आप लोगों से थोड़ी बात करता हूं ताकि आप लोगों के माइंड में कोई कंफ्यूजन न रहे। ये हो गए ग्रीन क्रैकर। ग्रीन क्रैकर कहां से पिक्चर में आया और कौन इनके बारे में इस तरीके से बातें कर रहा है, तो उसके बारे में समझते हैं। ग्रीन क्रैकर हमारी कंट्री में जब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऑर्डर दिया गया अक्टूबर 2018 में कि काफी ज्यादा पोल्यूशन यानी कि जो बेसिकली दिक्कत हो रही है यहां पर प्रदूषण की, उसको कंट्रोल किया जाए, तो ग्रीन क्रैकर का नाम यहां पर सबसे सामने निकल कर आया। तो ग्रीन क्रैकर यानी कि जो ग्रीन पटाखे यानी कि जो ज्यादा पोल्यूशन नहीं फैलाएंगे, तो मरकरी, आर्सेनिक और जो बेरियम है इससे यहां पर डिस्टेंस बनाकर रखेंगे, यानी कि ये चीजें आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। और इनकी जो लिमिट है यानी कि कितनी ये आवाज कर सकते हैं वो भी डिसाइडेड है ऑलरेडी। तो क्वेश्चन ये बनता है कि इसके द्वारा ग्रीन क्रैकर यहां पर बनाए गए हैं, तो पेट्रोलियम एक्सप्लोजिव और सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहां पर इनको अप्रूव किया गया है जो ये ग्रीन क्रैकर है। और जो ये बनाए गए हैं यहाँ पर ये नेशनल इन्वायरमेंट एंड इंजीनियरिंग जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसके द्वारा इनको डेवलप किया गया है, जो कि council of scientific and industrial research के अंडर में आता है। यानी कि बनाने वाली ऑर्गेनाइजेशन जो है यहाँ पर ये है national institute national environment and engineering research institute, जिसको एन डबल ई आर आई के नाम से आप लोग जानते हैं। पर लेकिन यहाँ पर इसको अप्रूव करने वाली जो है यह है पेट्रोलियम एक्सप्लोजिव सेफ्टी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको पीसो के नाम से आप लोग जानते हैं। जो पीसो है यहाँ पर ये promotion of industry and internal जो ट्रेड यानी कि ministry of commerce and industry के अंडर में आती है, जिसको 1898 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था, यानी कि अट्ठारह सौ अट्ठानवे में। हेड ऑफिस है इसका वो नागपुर महाराष्ट्र के अंदर में है। बाकी national environmental and engineering research institute जिसको नीरी के नाम से आप लोग जानते हैं, ये साइंटिफिक जो यहां पर council of scientific and industrial research जिसको सी एस I R बोलते हैं, उसकी एक लैब है यहां पर, जिसमें यहां पर इसको डेवलप किया गया है। ये एक ऑटोनोमस एजेंसी है ministry of science and technology के अंडर में। रिड्यूस करने की कोशिश करती है। यहां पर बोला जा रहा है कि अगर यहां पर ग्रीन क्रैकर को यूज किया जाता है तो सी एस I R ये बोलता है कि भाई साहब आप लोग तीस प्रतिशत तक पोल्यूशन को घटा सकते हैं अगर इसको यूज करते हैं। इसी के साथ में जो इंपॉर्टेंट है यहां पर क्यू आर कोड यूज किए जाते हैं। क्यू आर की फुल फॉर्म क्या है जरा आप लोग बताइए तो सही, आप लोग पढ़िएगा इसके बारे में जाकर। जो क्यूआर कोड यहां पर यूज किए जा रहे हैं इन पटाखों के ऊपर, वो इसलिए यूज किए जा रहे हैं ताकि मेरे और आपके जैसे इंसान जो हैं वो अलग अलग चोरी चुपके पटाखे न बना सके, यानी कि कुछ भी ऐसा काम न करे ताकि वो उसका डुप्लीकेट मार्केट में आए, ठीक है। यानी कि नॉर्मल जो पर्सन है वो यहां पर पटाखे न बना सके और यहां पर क्यूआर कोड वाले ही पटाखे जो हैं वो ग्रीन क्रैकर की कैटेगरी में आएंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि ये कलर जो हो वो भी डिसाइड होता है यहां पर कौन सा कलर किस पटाखे से निकल कर आएगा। तो हैप्पी दीपावली, अच्छे से इसको एंजॉय कीजिएगा। उसके लिए क्रैकर भी आप लोगों को बता देता हूं, अगर रेड कलर निकले तो याद रखिएगा ये स्ट्रोंटेनियम सोल्ट है इसके अंदर, ठीक है। नाइट्रेट, कार्बोनेट और सल्फेट स्ट्रोंटेनियम का बेसिकली कॉम्बिनेशन है। तो घर वाले बोले कि लाल पटाखे लेकर आओ तो बोलना स्ट्रोंटिनियम सोल्ट वाले पटाखे लेके आओ, ठीक है। <laughs> अगर बात करें यहां पर ऑरेंज के बारे में तो कैल्शियम सोल्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा, येलो सोडियम सोल्ट देखने को मिलेगा, ग्रीन बेरियम सोल्ट देखने को मिलेगा, ब्लू कॉपर सोल्ट देखने को मिलेगा और पर्पल जो है यहां पर कॉम्बिनेशन ऑफ कॉपर और स्ट्रोंटिनियम दोनों का कॉम्बिनेशन यहां पर, यानी कि पर्पल जो होगा उसमें कॉपर यानी कि एक तरीके से ब्लू वाला रहेगा और रेड वाला रहेगा, तो ये पर्पल बन जाएगा।
व्हाइट अगर यहाँ पर लेकर आना है तो मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और यहाँ पर टाइटेनियम के जो बेसिकली ये आप लोगों को बर्निंग इनकी यहाँ पर नजर आएगी। तो ये red, orange, yellow, green, blue, purple, white, ये कैसे कलर यहां से निकलकर चल रहे हैं, तो इसके बेस पर आप लोग इसके बारे में आइडिया रखेगा। तो डायरेक्ट भी क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है किसकी वजह से कौन सा कलर यहां पर निकलकर आता है। तो ये ग्रीन क्रैकर बनाने की बात यहां पर की जा रही है, ताकि ऐसा नहीं है कि हाँ ये ओनली इसी टाइम पर रहेंगे, जैसे क्रिसमस आता है या न्यू ईयर आता है उन पर भी इनको कंटिन्यूअस बैन रखा जाता है ताकि पोल्यूशन न फैल सके। और इसी के साथ में नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल और हमारी कंट्री में कई सारे एरिया ऐसे हैं जहां पर ये कोशिश करता है कि पोल्यूशन को कर्ब किया जा सके, रोका जा सके। उड़ीसा हो गया, राजस्थान हो गया, सिक्किम हो गया, चंडीगढ़ हो गया, दिल्ली पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी जो है और कोलकाता हाईकोर्ट के द्वारा भी ऑलरेडी रेस्पॉन्ड किया जा चुके हैं कि इन्वायरमेंट कंडीशन जहां पर बिगड़ रही है तो उसके चलते बैन करना चाहिए फायर क्रैकर के ऊपर। कोविड नाइन्टीन ने आप लोगों को पता है काफी ज्यादा इंपैक्ट डाला, हालांकि कोविड नाइन्टीन ने कुछ अच्छी चीजें भी की। अच्छी चीजें क्या की? अच्छा मैं अगर आप लोगों से पूछूं कोविड नाइन्टीन से क्या सीखने को मिला आप लोगों को, या कोविड नाइन्टीन ने आप लोगों की लाइफ में क्या इंपैक्ट डाला जो कि एक पॉजिटिव इंपैक्ट हो सकता है, तो आप लोग क्या बताएंगे उसके बारे में। तो कोविड नाइन्टीन के द्वारा यहां पर सबसे अच्छी बात यह की कि कई सारे तरीके के पोल्यूशन इसके द्वारा कम कर दिए गए थे जब यहां पर कहीं ना कहीं जो यहां पर लॉकडाउन लगा हुआ था। तो पर लेकिन आज की डेट में कंडीशन जो है फिर यहां पर खराब होती जा रही है। कई सारे राज्य में एक तरीके से अगर बात करें दीपावली के टाइम पर फार्म जो स्टबल बर्निंग यानी कि जो घास फूस जलाए जाते हैं उसके भी कई सारे केसेस यहां पर देखने को मिलते हैं। और इसी के चलते काफी लार्ज स्केल पर खासकर नॉर्दर्न इंडिया और ईस्टर्न इंडिया के अंदर हैवी हेल्दी हम लोग को हैवी हेल्थ जो कॉस्ट पे करनी पड़ती है और प्रोडक्टिविटी कॉस्ट भी पे करनी पड़ती है। आप लोग ये समझिए एयर पोल्यूशन बढ़ रहा है उसकी वजह से जो बुजुर्ग हैं उनकी जान जा रही है, जो सांस के बीमार मरीज हैं उनकी एक तरीके से दिक्कत हो रही है, कई सारे बच्चों की जान इसकी वजह से जा रही है। तो आप लोग ये समझिए ये पोल्यूशन जो बढ़ रहा है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के नाम पर, उसकी वजह से जो हेल्थ के ऊपर इंपैक्ट पड़ रहा है, तो उसके बारे में आप लोग क्या बोलेगा। और हमारे संविधान में आर्टिकल जो इक्कीस है जिससे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल निकल कर आता है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये पहले बन चुका है। इसमें बात की जाती है राइट टू क्लीन एयर के बारे में, यानी कि राइट टू क्लीन एयर है हम लोगों को यहां पर आर्टिकल 21 के तहत, जो कि राइट टू लाइफ आती है, यानी कि राइट टू लाइफ तभी अच्छे से रह पाएगी ना जब हम लोगों को क्लीन एयर मिले। अगर क्लीन एयर ही नहीं मिलेगी तो राइट टू लाइफ कहां पर रह जाएगी। तो इसके चलते सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा भी मशक्कत की गई, हालांकि इनके चलते यहां पर नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, याद रखिएगा NCAP national clean air programme, ये यहां पर जो है इसका टारगेट है यहां पर कि दो हजार चौबीस तक बीस से तीस प्रतिशत तक यहां पर जो पार्टिकुलेट मैटर है यानी कि जो पोल्यूटेड कंपोनेंट है उनको कर्ब करना है, यानी कि उनको घटाना है। तो ऑलरेडी सेंट्रल गवर्नमेंट प्लान लेकर यहां पर चल रही है। इसके बारे में थोड़ा सा और डिटेल में समझ लेते हैं, क्वेश्चन बन जाता है इन्वायरमेंट के ऊपर। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा यहां पर डायरेक्ट किया गया था ministry of environment forest and climate change को कि आप लोग यहां पर नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम लेकर आओ, जिसके चलते बीस से तीस प्रतिशत आप लोग यहां पर जो एयर पोल्यूशन है उसको मिटा सको, यानी कि कम कर सको दो हजार तक। तो ये यहां पर जो ministry of environment forest and climate change है उसके द्वारा जनवरी 2019 में इस प्लान को स्टार्ट किया गया था। ये पहला ऐसा प्लान है हमारी कंट्री में एनवायरनमेंट को लेकर जो कि टाइम बाउंड मैनर में काम करता है, यानी कि टाइम दिया गया यहां पर कि इस टाइम में आप लोगों को काम करना है। और इसी के साथ में 102 के करीब जो नॉन अटेनमेंट जो सिटी है एक तरीके से उनके ऊपर फोकस किया गया। 23 स्टेट्स के अंदर अलग अलग यूनियन टेरिटरी के अंदर सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो है वो इसको आइडेंटिफाई करता है कि 2011 से लेकर 2015 तक जहां पर सबसे ज्यादा एयर क्वालिटी खराब रही है उन सिटीज को इसके अंदर कवर किया जा रहा है। तो राइट टू क्लीन एयर जो है वो आप लोगों को आर्टिकल 21 में देखने को मिलेगा, जो कि राइट टू लाइफ के बारे में बात करते हैं। अगर पोल्यूशन होता है तो इसका मतलब राइट टू लाइफ पे हमारा इंपैक्ट पड़ रहा है और हम लोगों की ये एक तरीके से इसका सॉल्यूशन निकालने की कोशिश आप लोगों को जरूर करनी चाहिए। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो पूरा जो यहां पर प्लान आया ये क्या है, यहां पर ये नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के बारे में हम लोगों ने जाना। और ऐसा नहीं है कि यहां पर अगर बात करें हम लोग कि यहां पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट काम नहीं कर रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट पहले यहां पर जो पोल्यूशन जो, जो एक तरीके से उन्हें बोलते हैं कि सीवियर पोल्यूशन पहले 206 के करीब दिन रहते थे, अब इसको घटाकर 148 के करीब दिन पर लेकर आ गए हैं 18 से अगर 19 में कंपेयर करें। अब हम लोग बात करेंगे 2020 में, तो देखते हैं कितने दिन और यहां पर घटते हैं जो यहां पर सीवियर से हम लोग नॉर्मल कैटेगरी में आते हैं। तो इसके चलते यहां पर एक तरीके से लेस अटेंशन नॉर्मली रहती है। कई सारी ऐसी सिटीज हैं, देखिए जैसे बड़ी बड़ी सिटी में अगर पोल्यूशन है, दिल्ली में पोल्यूशन हो गया, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई, तो यहां पर तो बात हो जाती है यार बहुत ज्यादा पोल्यूशन है। पर लेकिन सोचिए छोटी छोटी जो सिटी है आसपास वाली, जैसे मैंने एनसीआर वाली सिटी आप लोगों को दिखाई, मान लीजिए भिवानी में कौन बात करेगा पोल्यूशन है अगर ज्यादा पोल्यूशन हो गया, अलवर में ज्यादा पोल्यूशन हो गया कौन बात करेगा, हापुड़ में या मेरठ में ज्यादा पोल्यूशन हो गया तो कौन बात करेगा, मुजफ्फरनगर में ज्यादा पोल्यूशन हो गया कौन बात करेगा। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं, यानी कि जो बड़ी बड़ी सिटीज हैं उनमें पोल्यूशन रहता तो बात करते हैं, पर लेकिन जो छोटी छोटी सिटीज हैं उसके बराबर में उनको हम लोग भूल जाते हैं, जो कि बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। फोर्टी परसेंट जो ऑल पोल्यूशन से लोगों की जान जाती है उसमें से सबसे ज्यादा जो जान जाती है वो जाती है एयर क्वालिटी की वजह से, जब एयर की क्वालिटी खराब है। और ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये USA के अंदर भी ऐसी चीजें देखने को मिली कि कोविड नाइनटीन के सबसे ज्यादा जो लोगों की जान गई है कोविड नाइनटीन के मरीज वो वहां पर गई है जहां पर पोल्यूशन सबसे ज्यादा हाई था। यानी कि पोल्यूशन की वजह से यहां पर कोविड नाइनटीन के बहुत सारे मरीज जो है वो यहां पर इसकी भेंट चढ़ते हुए नजर आए। तो गवर्नमेंट को सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी भी दिखानी चाहिए और रेस्पॉन्सिबिलिटी भी दिखानी चाहिए कि इसको कंट्रोल करना है। अब आप लोग बोलेंगे कि यहां पर फायर क्रैकर को बंद कर देना चाहिए, व्हीकल चलाना बंद कर देना चाहिए, तो ऐसे तो पॉसिबल हो नहीं पाएगा, तो कुछ ना कुछ ऑल्टरनेटिव उनका खोजना पड़ेगा। यानी कि फायर क्रैकर के अंदर भी आज के डेट में हजारों लोग काम करते हैं इन इंडस्ट्रीज के अंदर पटाखे बनाने की, तो उनको कोई ना कोई कॉम्पनसेशन, कोई ना कोई ऑल्टरनेटिव काम उनको मिलना चाहिए। इसी के साथ में जो कंपनी यहां पर पटाखे बनाती है अब वो भी बर्बाद हो जाएंगे अगर इस तरीके से बैन करोगे, तो उनको भी कुछ ना कुछ आप लोगों को एक सही तरीके से उनके लिए भी कोई सोल्यूशन निकालना चाहिए और एक तरीके से आप लोगों को ब्रॉड बेस लेकर चलना चाहिए। थोड़े टाइम के लिए फायदे के चक्कर में लंबा नुकसान आप लोगों का नहीं करना चाहिए। तो ये सम-, ये कंडीशन अगर आप लोगों ने एक बार समझनी स्टार्ट कर दी तो फिर आप लोग जो है एक सही पैटर्न में चलते हुए नजर आएंगे। यानी कि आप लोगों को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट लेकर चलना है, ना कि शॉर्ट टर्म में आप लोगों को घुसना है। ठीक है, अब यहां पर ये आर्टिकल है, अब दूसरे आर्टिकल की ओर चलते हैं। ये भी इसी से रिलेटेड है और आंसर राइटिंग में भी आप लोगों को हेल्प करेगा। यानी कि जो क्वेश्चन मैंने आप लोगों को दिया है इसका आंसर आप लोग इससे भी यहां पर यूज कर कर लिख सकते हैं। अब इसमें क्या बात की जा रही है, हमारी कंट्री में जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, उनके द्वारा 4400 करोड़ रुपए का पैकेज दिया गया था ताकि पोल्यूशन वगैरह को हम लोग कंट्रोल कर सकें, खासकर एयर पोल्यूशन को कंट्रोल कर सकें। एम क्या था कि एयर पोल्यूशन को कंट्रोल किया जा सके 102 सिटीज में, और ये वही प्लान है जो मैंने अभी आप लोगों को बताया, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम, जिसमें 20 से लेकर 30% तक यहां पर कम करना है। 2017 के लेवल से यहां पर इसको लेकर आना है 2024 तक का, यानी कि इसको कंट्रोल करके लेकर चलना है। तो लार्जेस्ट एवर ईयरली एलोकेशन अगर किसी प्रोग्राम में की गई, यानी कि सबसे ज्यादा पैसा अगर एयर पोल्यूशन प्रोग्राम को एक साल के अंदर अंदर दिया गया है तो वो <coughs> सॉरी सॉरी <coughs> लंबे समय तक सांस खींच के बोल देता हूं ना तो धसका उठ जाता है यार, सॉरी। तो यहां पर बात की जा रही है 4400 करोड़ रुपए जो दिए जा रहे हैं यहां पर, ये इसके बारे में बात की जा रही है पोल्यूशन को कर्ब करने के लिए। तो फंड का जो डिस्ट्रीब्यूशन है एक तो वो ढंग से नहीं किया जाता है, ओनली हाफ मनी जो है वो खर्च की गई है और हम लोग नवंबर के महीने में बैठे हुए हैं। 15 स्टेट और लगभग जो 42 सिटीज है ओनली उनको यहां पर अब तक ये एलोकेशन किया गया है और बोला गया था 102, यानी कि काफी कम लेवल पर अभी हमें आधा भी हम लोगों ने अचीव नहीं किया है। इसी के साथ में अगर बात करें यहां पर जो परफॉर्मेंस पैरामीटर है वो उनको ढंग से चेक नहीं किया जाता है, यानी कि अगर बात करें जो सिटीज जो है वो किस तरीके से उसको अचीव कर रही है, उनकी परफॉर्मेंस कैसी है, उसके लिए भी कोई प्रॉपर प्लान एक तरीके से नहीं है। तो उसके बारे में भी कई सारी बातें अभी आप लोगों को जानने को मिलेगी। दिक्कत कहां कहां पर आती है पहले आप लोग ये समझिए। प्रॉब्लम एक तो ये है कि एडुकेट हम लोगों के पास में अमाउंट नहीं है ताकि हैंडल कर सकें, एक तरीके से जो इंप्रूव कर सकें एयर की क्वालिटी। तो दिल्ली वाले रीजन के बारे में अगर बात करें जो कि एक तरीके से हब मानते हैं कि यहां पर सबसे ज्यादा एयर पोल्यूशन रहता है और पिछले लगभग दो दशक से यहां पर एयर पोल्यूशन देखने को मिलता है। तो एक पर्टिकुलर जो एजेंसी है जिसके द्वारा यहां पर स्टडी की गई, तो इसके द्वारा बोला गया कि 59 122 सिटीज में से ऐसी हैं जहां पर पैट्रिक जो पार्टिकुलेट मैटर का डेटा ही अवेलेबल नहीं है। यानी कि आप लोग पोल्यूशन का कंट्रोल तो तब करोगे ना जब आप लोगों को पता होगा यहां पर पोल्यूशन है, तो यहां पर डेटा ही अवेलेबल नहीं है। ठीक है, ये बोली गई है कार्बन कॉपी एंड रेस्पिरेटर जो लिविंग साइंस है इसके द्वारा यहां पर ये बेसिकली स्टडी की गई है। बोला गया कि 122 में से 122 में से ओनली 59 के करीब सिटीज ऐसी हैं जिनके बारे में आप लोगों के पास में डेटा ही अवेलेबल नहीं है। ठीक है, तो ये इस तरीके से कैसे लेकर आप लोग चलेंगे तो इसको आप लोग समझिए। सॉरी एक मिनट, यहां पर इनका डेटा अवेलेबल नहीं है, बाकी की जो सिटी यहां पर बच गई उनके लिए डेटा ही अवेलेबल नहीं है, कि और ज्यादा सिटीज यहां पर ऐसी हैं जिनका डेटा ही आप लोगों के पास में अवेलेबल नहीं है, कि आधे के करीब सिटीज हमारे पास में उनका डेटा अवेलेबल है और जिनका डेटा अवेलेबल है उनका मैनुअली यहां पर मशीन के द्वारा कंडक्ट कराते हैं, नहीं ऑटोमेटिक नहीं है कि पोल्यूशन बढ़ा तो मशीन अपने आप बता दे। तो इसको भी आप लोगों को इंप्रूव करना है। तो इसमें हम लोग इंपोर्टेड मशीन यूज करते हैं, तो हम लोग बाहर से खरीद कर लेकर आते हैं। तो Indian Institute of Technology Kanpur जो है वो लो कॉस्ट इसके ऊपर काम कर रहा है कि ताकि ऐसी कोई मशीन बनाई जा सके, एयर पोल्यूशन अगर कोई ऐसी दिक्कत निकल कर आती है तो अपनी ही कंट्री में उसका निपटारा हम लोग कर सके। तो इसके चलते सबसे ज्यादा जो जरूरी है हम लोगों को ट्रेन मैन पावर पर फोकस देना चाहिए, यानी कि लोगों को ट्रेन करना चाहिए इस पर्टिकुलर एरिया में, जो कि हम लोगों ने नहीं किया, तो फंड इसके लिए नहीं दिया गया ढंग से। सपोर्ट एक सिस्टम होना चाहिए, अगर कोई दिक्कत बनती है तो बैकग्राउंड में सपोर्ट मिलनी चाहिए। इफेक्टिव मेंटेनेंस एक सिस्टम होना चाहिए यहां पर ताकि चीजों को ढंग से मेंटेन रखा जा सके।
तो जो बजटरी यानी कि जो पैसा दिया गया उसकी एलोकेशन की गई है वो यहां पर ट्रूली यहां पर रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा है कि रियलिटी में कि पैसा जो है वो पोल्यूशन को कम कर सकता है, ऐसा यहां पर दिखता हुआ नजर नहीं आ रहा है। यानी कि जो आप लोगों ने बोला ना पैसे से पोल्यूशन को निपटा सकते हैं, तो वो यहां पर नजर नहीं आ रहा है। उसका एक और उदाहरण दिया गया इनके द्वारा, नेशनल कैपिटल रीजन में जो एनसीआर वाला रीजन में 600 करोड़ रुपए दिए गए थे मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के द्वारा, ताकि दो साल के अंदर अंदर इक्विपमेंट प्रोवाइड कराया जा सके फार्मर को पंजाब और हरियाणा में, ताकि वो यहां पर स्टबल बर्निंग न करें, यानी कि जो भी यहां पर घास फूस रहता है पेड़ी का उसको न जलाएं। पर लेकिन क्या ऐसा हुआ? ऐसा नहीं हुआ। 600 करोड़ रुपए जो हैं वो ऐसे के ऐसे ही चले गए, आज भी पॉल्यूशन ऐसा का ऐसा ही है। तो काम क्या किया गया था? काम ये किया गया था कि हैप्पी सीडर जैसी मशीन यहां पर दी जाए इनको और उसका यूज किया जाए, पर लेकिन कहीं पर तो ये अवेलेबल नहीं रहती है और जहां पर अवेलेबल है उसको ढंग से इफेक्टिवली यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। फार्मर फिर भी आज के डेट में जो यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं जलाना। जलाना एक आसान तरीका है, उनको लगता है कि जलाने से एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकल जाता है, पर लेकिन कई सारी प्रॉब्लम जो है वो वहां से स्टार्ट होती है। तो प्रॉपर फंड कैसे लेकर चल रहे हैं, प्रॉपर इन्फोर्समेंट कैसे कैसे करना है, एडुकेट स्टाफ जो होना चाहिए वो भी यहां पर नहीं है, और इसी के साथ में जो पोल्यूशन ग्राउंड है उस ग्राउंड पर जो पोल्यूशन है उसका सोर्स कहां से निकल कर आएगा। तो आप लोगों को नहीं कहते कि एक प्रॉपर स्टडी प्लान आप लोगों को बनाना पड़ेगा। जैसे अगर EPFO को आप लोगों को आगे अगर क्लियर करना है तो छह महीने बचे हुए आप लोगों के पास में लगभग, तो इसको कैसे आप लोगों को लेकर चलना है तो वो आप लोग देखिए, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, ठीक है, तो उसको आप लोग देखिएगा कि EPFO को छह महीने में कैसे आप लोग कवर कर सकते हैं। तो यहां से आप लोगों को समझ में आएगा कि एक प्रॉपर प्लान जो होना चाहिए टाइम बाउंड मैनर में, तभी आप लोग अपने आप को एक सही डायरेक्शन दे पाएंगे, वरना ये सारी बातें जो है वो ऐसी की ऐसी रखी रह जाएंगी। तो ये चीजें आप लोग को अंडरस्टैंड करनी पड़ेंगी अगर रियलिटी में आप लोग इसका सोल्यूशन निकालना चाहते हैं तो, ठीक है। आइए अब नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल भी काफी इंपॉर्टेंट है। ये दो कंट्री के बारे में बात कर रहे हैं, कौन कौन सी कंट्री है। एक तो है वियतनाम, ये हो गई यहां पर वियतनाम, अपनी कंट्री के साथ में कंपेयर कीजिए, और दूसरी हो गई बांग्लादेश, ये हो गई यहां पर बांग्लादेश, ठीक है। तो वियतनाम और बांग्लादेश के बारे में बात की जा रही है कि क्या क्या लेसन हम लोग इनसे लर्न कर सकते हैं। सबसे पहले बात करें आखिर ये news में क्यों है। अभी वियतनाम और बांग्लादेश के अंदर जो है वो काफी लार्ज स्केल पर जो अपैरल यानी कि जो कपड़ा उद्योग है उसका काफी ज्यादा एक्सपोर्ट इनका देखने को मिल रहा है, खासकर चाइना को और कई सारी कंट्री को। तो बांग्लादेश का भी यहां पर एक सेकंड लार्जेस्ट अपैरल एक्सपोर्टर बन गया है और वियतनाम का जो एक्सपोर्ट है ये 240% बढ़ गया है लास्ट आठ, आठ साल में। तो यहां से समझ में आता है कि बांग्लादेश और वियतनाम कितने शानदार तरीके से काम कर रहे हैं। अगर बात करें यहां पर इनोवेशन और lowering the cost of doing business, तो इंडिया जो है उसकी ओर अग्रसर है, तो इंडिया भी बेस्ट इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर सकता है, यानी कि दूसरों की गलती से सीखो और आगे बढ़ो, ये बात आप लोग समझ सकते हैं। रीजन क्या है यहां पर वियतनाम का इतना अच्छा काम करने के? तीन बातें बोली गई हैं। एक तो ओपन ट्रेड पॉलिसी, दूसरा लेस एक्सपेंसिव वर्कफोर्स यानी कि सस्ते मजदूर मिल जाते हैं, और इसी के साथ में इंसेंटिव दिया जाता है फॉरेन कंपनीज को। समझते हैं कैसे। सबसे पहले ओपन ट्रेड पॉलिसी यानी कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किए गए बहुत सारी कंट्रीज के साथ में, ताकि आराम से यहां पर कंट्री के साथ में व्यापार किया जा सके। USA, European Union, China, Japan, South Korea, India, ठीक है, कोई भी अगर यहां से इंपोर्ट आता है तो ये इसको चार्ज नहीं करते हैं। तो यहां पर जो प्रोडक्ट्स हैं जो एक तरीके से आते हैं उनके ऊपर कोई भी यहाँ पर ड्यूटी नहीं लगाते हैं, तो इसकी वजह से यहाँ पर आसानी से सारी कंट्री यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करती है आकर। इसी के साथ में डोमेस्टिक लॉ तक इनके द्वारा चेंज किए गए हैं बाहर की कंपनी को अपनी कंट्री में लाने के लिए। यानी कि कंट्री की अगर कोई कंपनी जैसे एप्पल बोले हमारी कंट्री में कि भैया हम आपके यहाँ पर आकर काम करेंगे अगर आप लोग हमको हमारा मटेरियल यूज करने दें। हमारी कंट्री में दिक्कत क्या रहती है, हमारी कंट्री ये बोलती है अगर बाहर से कोई कंपनी आएगी तो लगभग तीस प्रतिशत जो है रॉ मटेरियल वो हमारा ही लोकल रॉ मटेरियल यूज करेगी। एप्पल ये बोलता है कि यार अगर मैं आई मैं अगर फोन यहां पर बनाता हूं और रॉ मटेरियल आपका यूज करता हूं तो मेरे प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है वो हैम्पर हो जाएगी। तो इसके चलते यहां पर अगर वियतनाम में जाकर ऐसा बोले तो वियतनाम तुरंत बोलेगा ठीक है आप लोग अपना मटेरियल यूज करो, हम अपना लो चेंज कर लेंगे। तो इसलिए यहां पर वियतनाम के अंदर काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट देखने को मिलते हैं। पर ये सारी काम वियतनाम कर सकते हैं, हम लोग ये काम नहीं कर सकते, क्योंकि हमारी कंट्री में अगर कोई कंपनी ऐसे आती है चाइना की, यूरोपियन यूनियन की या फिर USA की, तो फार्मर भी है, लोकल प्रोड्यूसर भी है, तो हमारी खुद की कंट्री है एक जिसमें काफी बड़ी मार्केट भी है, तो हम लोग ऐसे काम नहीं कर सकते। दूसरी, हमारी कंट्री एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, वियतनाम में सिंगल पार्टी स्टेट है, तो अगर डोमेस्टिक कोई वॉइस उठाता भी है तो उसको ये सप्रेस कर सकते हैं आसानी से। हमारी कंट्री में तो डेमोक्रेटिक सिस्टम है, तो जरा सी देर पर यहां पर बवाल हो जाता है। तो ये भी चीजें हैं हमारी कंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो। रीजन क्या है अगर बांग्लादेश के बारे में आप लोग बात करें, जो यहाँ पर जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश में क्या रीजन है अच्छा एक्सपोर्ट होने के, तो लार्ज एक्सपोर्ट जो यहाँ पर बांग्लादेश में देखने को मिल रहा है, तो यूरोपियन यूनियन और USA को काफी ज्यादा एक्सपोर्ट इसका होता है। तो यहाँ पर इसके बारे में अगर बात करें तो जो अप्रैल जो यहाँ जो यहाँ पर जो अप्रैल है, जो बेसिकली यहाँ पर ये कपड़ा उद्योग है, बेसिकली ये यहाँ पर बांग्लादेश लीस्ट डेवलप्ड कंट्री के अंदर आता है, एलसीडी जिसको बोलते हैं। तो एलसीडी कंट्री के ऊपर कोई ड्यूटी नहीं लगती है, यानी कि इसका प्रोडक्ट अगर बेचा जाता है तो ड्यूटी फ्री रहेगा। और इसका फायदा क्या है, मान लीजिए आज के में हमारी कंट्री में बांग्लादेश का कपड़ा बेचने के लिए जाया जाता है, तो उसके ऊपर मान लीजिए नॉर्मल अगर दूसरी कंट्री से आए तो हम लोग दस परसेंट उसके ऊपर ड्यूटी लगाते हैं, पर बांग्लादेश से आ रहा है तो जीरो परसेंट ड्यूटी है, तो यानी कि दस परसेंट उसका प्रोडक्ट जो है हमारी कंट्री में सस्ता हो गया। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो इसका मतलब सस्ता हो गया तो मार्केट में लोग उसको खरीदेंगे, तो इससे काफी चीजें आगे बढ़ती हैं। तो बांग्लादेश जो है उसके पास में आज के डेट में फैसिलिटी ज्यादा नहीं थी, four to four to seven year जो है यहां पर अगर बात करें, ये आज यहां बांग्लादेश के बारे में बात करें आने वाले टाइम में, ये ऐसा नहीं कि लंबे समय तक यहां पर ये रहने वाला है, अभी इंजॉय कर रहे हैं। आने वाले टाइम में जैसे इसका व्यापार बढ़ रहा है, जैसे इसका दबदबा बढ़ रहा है, तो हो सकता है आने वाले टाइम में यहां पर ये लीस्ट डेवलप कंट्री की लिस्ट से इसको बाहर निकाल दिया जाए। बांग्लादेश अपना जो एक्सपोर्ट है उसको भी डाइवर्स काफी लार्ज स्केल पर कर रहा है। तो यहां पर इस तरीके से बांग्लादेश शानदार तरीके से काम कर रहा है। अगर अपनी कंट्री के बारे में बात करें तो गुड नेबर हम लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, एक तरीके से बांग्लादेश के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। Duty free except only alcohol, और यहां पर अगर बात करें तंबाकू, इनको छोड़कर ड्यूटी फ्री व्यापार हम लोग बांग्लादेश के साथ में कर रहे हैं। तो हमारी कंट्री के बारे में अगर आप लोग बात करिए तो ट्रेड क्रिएट किया जा सकता है एक तरीके से, वेल्थ एंड इंप्लॉयमेंट की बात करें तो वो अच्छा आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के साथ में मिलियंस अबव को पॉवर्टी लाइन से ऊपर उठाया जा सकता है, जो कि बांग्लादेश में भी देखने को मिला दो डिकेड के अंदर अंदर। यानी कि बांग्लादेश में काफी वेल्थ क्रिएट हुई है, जॉब क्रिएट हुई है, यानी कि पैसा भी आया और जॉब भी मिली है लोगों को। इसी के साथ में पॉवर्टी से ऊपर भी लोग उठे हैं। तो की लर्निंग क्या है बांग्लादेश से, कि बांग्लादेश से आप लोग देखते हैं कि जो जो उसने इंप्लीमेंट किया है हमारी अपनी कंट्री में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो सपोर्ट लार्ज फिल्म और इसी के साथ में स्मॉल फिल्म दोनों को सपोर्ट किया जाना चाहिए। देखिए आप लोग ये समझिए, मान लीजिए कोई बड़ी कंपनी है, वो आज की डेट में बड़ी कंपनी जो है वो आज की डेट में मान लीजिए कोई कार बना रही है, ठीक है, बड़ी कंपनी जो है वो कार बना रही है और छोटी छोटी कंपनी कई सारी, कोई टायर बना रही है, कोई शीशे बना रही है, कोई मतलब प्लास्टिक बना रही है। अब ये छोटी छोटी कंपनी अगर यहाँ पर बड़ी कंपनी को सप्लाई करने लगे रॉ मटेरियल, तो बड़ी कंपनी का भी काम चलता रहे और छोटी कंपनी का भी काम चलता रहे। तो इस तरीके की चेन क्रिएट करनी पड़ती है इन सब चीजों को कंट्रोल करने के लिए। तो लार्ज फर्म जो है वो बेटर पोजीशन पर होनी चाहिए, इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, ब्रांड बिल्डिंग होनी चाहिए कि हाँ इस कंपनी की कार खरीदो, ठीक है। इसी के साथ में आप लोग बोल सकते हैं कि क्वालिटी रिक्वायरमेंट अच्छी होनी चाहिए, क्वालिटी कंपटीशन होना चाहिए। हमारी कंट्री में कोई गाड़ी बना दी, दूसरी कंट्री में गाड़ी उसको आप लोग देखें। इसी के साथ में मार्केटिंग भी उसकी अच्छी होनी चाहिए। और जो छोटी कंपनी है वो क्या करे, सप्लायर का काम करे बड़ी कंपनी को, ताकि दोनों साथ में बढ़े, जितनी गाड़ी उसकी ज्यादा बेची जाएंगी इतना ही ज्यादा इसको फायदा देखने को मिलेगा। तो अपर हैंड है इंडिया में। इंडिया अगर बात करें वियतनाम के कंपेयर में, पांच सेक्टर ऐसे हैं, फाइव सेक्टर जो है, जो मोस्ट वियतनाम का जो एक्सपोर्ट है हैपन इन फाइव सेक्टर। इंडिया के पास में काफी डाइवर्स एरिया है, यानी कि हमारी कंट्री में पांच नहीं, हमारी कंट्री में दुनिया भर के सेक्टर मिल जाएंगे। और हमारी कंट्री ऐसा भी नहीं है कि कोई ऐसा है कि बहुत लो लेवल की कंट्री है, एक अच्छी कंट्री है हमारी कंट्री। हमारी कंट्री में अगर बात करें तो आप लोगों को आराम से यहाँ पर अच्छे खासे जो एक तरीके से टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ से बात करें, मार्केट की पॉइंट ऑफ से बात करें, या फिर गवर्नमेंट की पॉलिसी के पॉइंट ऑफ से बात करें, तो सब लेवल पर वियतनाम से कई बेटर लेवल पर हम लोग देखने को मिल जाते हैं। तो इसी तरीके से अगर बात करें, India is unlike Vietnam have developed the domestic and capital market. हमारी कंट्री में इंडिया को तो टाइम लग, वियतनाम को तो टाइम लग गया, पर हमारी कंट्री में ऑलरेडी चीजें जो है हम लोग आसानी से स्टार्ट कर सकते हैं। जो काम वियतनाम के द्वारा पांच दस सालों में किया गया, हम फ्यू वीक में उनको स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। और इसी के साथ में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं हम लोग आसानी से इंप्लीमेंट कर सकते हैं, क्योंकि इंडस्ट्रियल जो सेक्टरल जोन है हमारी कंट्री में वो ऑलरेडी अवेलेबल है। हमारी कंट्री एक अच्छे लेवल पर चल रही है, तो इसलिए हमको कोई ज्यादा नीड नहीं है कि कोई ज्यादा लैंड वगैरह लेनी है, कोई ज्यादा इस तरीके अप्रूवल हम लोग करनी है। हम लोगों के पास में चीजें ऑलरेडी अवेलेबल हैं, ठीक है। क्या क्या फायदा इससे होता है, हाई डिपेंड, देखिए एक तरीके से आप लोग समझिए, आप लोग किसी एक पर्टिकुलर सोर्स के ऊपर डिपेंड नहीं रह सकते। आप लोग चले गए पेपर देने, पॉलिटी कवर कर ली बस, ठीक है ना, तो इकोनॉमी देखी आप लोगों ने, ना हिस्ट्री देखी, ना ज्योग्राफी देखी, तो इस तरीके से रिस्क आप लोगों के लिए रह जाता है, ठीक है, कि पॉलिटी और करंट अफेयर कवर कर लिया, बाकी आप लोगों ने पढ़ा ही नहीं। ये एक पॉजिटिव साइड हो सकती है आप लोगों के लिए कि हाँ इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लिया है, पर लेकिन दूसरा एरिया भी आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा। तो ऐसी बात की जा रही है एक्सपोर्ट के बारे में। एक्सपोर्ट जो है उसके ऊपर कंप्लीटली डिपेंडेंट नहीं रह सकते। हाँ ये डॉलर लेकर आएगा, अच्छी बात है, पर लेकिन कल को अगर इंटरनेशनल मार्केट में कुछ गड़बड़ी होती है तो हमारी कंट्री के ऊपर भी उसका इंपैक्ट पड़ेगा। तो ये भी चीजें हम लोगों को समझनी पड़ेगी। तो एक्सपोर्ट के ऊपर हमारे पूरा डिपेंडेंसी नहीं होना चाहिए, हाँ उसको हम लोग को आगे लेकर चलना चाहिए, वो एक अच्छी बात है। तो फोकस जो होना चाहिए और एक बात एक तरीके से ऑर्गेनिक इकोनॉमिक ग्रोथ पर होना चाहिए, ना कि टेम्परेरी ग्रोथ पर होना चाहिए। तो इनोवेशन और कॉम्पिटेटिवनेस जो है वो हम लोग को आगे लेकर आनी है, तभी हम लोग चीजों को सही तरीके से आगे लेकर बढ़ पाएंगे। तो ये सारी बातें यहां पर इसके द्वारा समझाने की कोशिश की गई है, तो काफी इंपॉर्टेंट है एक तरीके से।
वियतनाम से हम लोग क्या क्या सीख सकते हैं, वो बातें यहां पर बताई गई हैं, ठीक है। तो ये था यहां पर ये आर्टिकल। आइए अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट आर्टिकल हालांकि मैं कई बार आप लोगों को बता चुका हूं, एक बार ओवरव्यू दे देता हूं। अभी USA के अंदर इलेक्शन हुए और जो बाइडन ये नए प्रेसिडेंट चुनकर आए हैं। जो बाइडन कौन से नंबर के प्रेसिडेंट हैं? तो डोनाल्ड Trump थे पैंतालीसवें नंबर के प्रेसिडेंट और जो बाइडन है छियालीसवें नंबर के प्रेसिडेंट। तो ये छियालीसवें नंबर के जो प्रेसिडेंट बने हैं, अभी इनकी फॉरेन पॉलिसी कैसे रहने वाली है, तो ईरान को लेकर ये कैसे चलेंगे, इसी के साथ में अगर बात करें ये ईरान के साथ में कैसे डील करेंगे, या फिर इसी के साथ में रशिया के साथ में कैसे डील करेंगे, चाइना के साथ में कैसे डील करेंगे, इंडिया के साथ में कैसे डील करेंगे, तो आने वाले टाइम पर अभी देखने को मिलेगा। सब अपनी एक्सपेक्टेशन लगा रहे हैं कि कैसी पॉलिसी ये लेकर चल सकते हैं। इसी के साथ में जो खुद की कंट्री डिवाइडेड है अलग अलग एरिया में, तो उसको भी इनको सुधारना है, तो वो भी एक अच्छा एरिया होगा, उसके ऊपर इनका फोकस देना है। तो जो बाइडन के लिए यहाँ पर ये टाइट रोप पर चलने वाली बात हो गई, यानी कि पहले तो जो कंट्री डिवाइडेड है रिपब्लिकन और डेमोक्रेट्स में, क्योंकि ज्यादा मार्जिन से नहीं जीते हैं ये, तो इसलिए जो डिवाइडेड है कंट्री ऑलरेडी, उसको सारी कंट्री को यूनाइट करके चलना है, ठीक है। और USA का जो स्टेटस जो डाउन अभी हो गया है, उस स्टेटस को भी इनको मेंटेन रख के चलना है। तो बहुत सारे ऐसे एरिया है जिसमें जो बाइडन साहब को काफी मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाकर जो सिचुएशन है वो कंट्रोल में होती नजर आएगी। तो देखते हैं कितने अच्छे से ये अपनी परफॉर्म जो टास्क है उसको टास्क को परफॉर्म कर पाते हैं, तो वो आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। लास्ट दो दिन के जो लेक्चर है डिटेल में आप लोग देख सकते हैं, उसमें ये सारी चीजें मैंने काफी डिटेल में एक्सप्लेन की है, जिसमें कि ईरान के साथ में अब ये नॉर्मल रिलेशन अपने रखेंगे। क्यों? क्योंकि बराक ओबामा की पार्टी के और बराक ओबामा ने ही ईरान न्यूक्लियर डील साइन की थी। इसी के साथ में पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से जो डोनाल्ड Trump साहब बाहर निकले थे, तो बराक ओबामा साहब के द्वारा पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट में एंट्री की गई थी और ये उन्हीं की पार्टी के, तो ये भी उसको सपोर्ट करते हैं। अफगानिस्तान से बाहर निकलना है, उसके ऊपर थोड़ा सा इशू आप लोग बोल सकते हैं, क्योंकि अफगानिस्तान से बाहर निकलने में डोनाल्ड Trump वाला पैटर्न फॉलो करते हैं जो बाइडन, तो वहां से अपने ट्रुप्स को बाहर निकालेंगे, तो देखते हैं कैसे बाहर निकालते हैं। इसराइल वाले मुद्दे को देखना पड़ेगा कैसे लेकर चलते हैं, क्योंकि बराक ओबामा ने काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया था इसराइल को, खासकर पैलेस्टीन वाले मुद्दे पर, क्योंकि पैलेस्टीन जो कि एक पर्टिकुलर एरिया है यहां पर, अगर आप लोग मैप में देखिएगा, जहां से इसराइल ने पूरा कब्जा कर लिया है, ठीक है। तो इसराइल और पैलेस्टीन वाला ये एरिया है मेडिटेरेनियन सी में, तो ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट एरिया बन जाता है, तो इसके बारे में भी आइडिया जरूर रखिएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन है आप लोगों के सामने जो आप लोगों से मैंने पूछा था, यहां पर बात की जा रही है जो तिमोर सी के बारे में, तो ये बोला जा रहा है कि एक साइड में तिमोर आइलैंड है, दूसरी साइड में ऑस्ट्रेलिया है, और एक साइड में यहां पर ये बोला गया अरुफुरा सी देखने को मिलेगा। तो ये वेस्ट में बोला गया है, तो ये वेस्ट में नहीं है यहां पर, ये इसको आप लोग देखिए यहां पर, तो ये आप लोग देखते हैं यहां पर अरुफुरा सी जो हो गया यहां पर, ये ईस्ट में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ये तिमोर सी है, ठीक है। और यहां पर तिमोर लिसिते, तो इसके बारे में मैंने आप लोगों से बात की थी, लिस्ते, ठीक है, तो इसके बारे में बात की थी आप लोगों से मैंने। उसी के साथ में बांदा सी हो गया यहाँ पर, ये जावा सी हो गया, और नीचे हो गया ऑस्ट्रेलिया, ऊपर हो गया इंडोनेशिया, ठीक है। तो इस तरीके से मैप बेस्ड क्वेश्चन में कोई कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। एक और इंपॉर्टेंट बात, पॉलिटी की सारी पीडीएफ यहां पर प्रोवाइड करा दी गई है, तो इसी तरीके से आप लोग एंजॉय करते रहिए। अगर किसी भी रीजन से आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आए तो आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ यहां से डाउनलोड कर सकते हैं, सारी पीडीएफ इकट्ठी आप लोगों को मिल जाएगी। और मेरे साथ में कनेक्ट रह सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी।
नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है, देखिए अगर आप लोग कोई भी इस तरीके से अगर चीजें आप लोगों को फायदा पहुंचा रही है, जैसे पॉलिटी के लेक्चर हैं, तो दूसरे लोगों तक भी पहुंचाइए अगर आप लोगों को चीजें अच्छी लग रही हैं, क्योंकि उसमें कोई कॉस्ट नहीं लगेगी आप लोगों की, किसी को फायदा हो जाएगा, किसी के दो पैसे बच जाएंगे तो आप लोगों को दुआ देगा। तो इस तरीके से आप लोग एक तरीके से उसको सपोर्ट कर सकते हैं। तो पॉलिटी की पूरी प्लेलिस्ट आप लोग शेयर कर दीजिए अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ आप लोगों को उससे फायदा पहुंचा है। फायदा नहीं पहुंचा तो नहीं करना है। वीडियो लाइक और शेयर तभी करनी है अगर पसंद आई है, पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करना है और बिल्कुल भी उसको आगे शेयर नहीं करना है। और कमेंट बॉक्स में बताइए कि डिसलाइक क्यों किया है। बाकी मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बात की जाती है candle lose nothing by lighting the another candle, यानी कि एक मोमबत्ती से अगर दूसरी मोमबत्ती जलाई जाए तो पहली मोमबत्ती का कुछ नहीं बिगड़ेगा। तो अगर आप लोग किसी को पढ़ाते हैं तो ज्ञान बांटने से बढ़ता है और खुशियां भी बांटने से बढ़ती है। तो खुशियां और ज्ञान ऐसी चीजें हैं जो हमेशा बांटती रहिए। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।